आउज़ बिल्लाहि मेने शेयत्वाने रौजीम बिस्मिल्लाहि रौख्माने रहीम असलाम लेकुम दोस्तों मौसिन एक बार फिर अपने चैनल विर्ट्वल स्टूडन्ट सपोर्ट सर्विसिस में आप लोगों को खुशामदीद कहता है दोस्तों जिन दोस्तों ने अभी त सीख सकें दोस्तों मेरी जितने भी विडियो होती हैं तो उनमें गलती हो सकती है अगर उसमें कोई प्लस माइनास के गलती हो या कुछ अडिशन करना हो तो आप लोग उसे अपनी एंट पर कर लिया करें दोस्तों आज की जो मेरी वीडियो है वो एमज़ीटी फूर फिर ट आया हुआ है उस हवाले से है तो चलिए हम लोग सबसे पहले अपनी इस जीडीबी को देखते हैं दोस्तों इस जीडीबी के अंदर हमें कुछ रिक्वाइर्मेंट्स दी गई है इसमें है एबी मैनिसेक्टर है थी डिपार्टमेंट मॉडलिंग मशिनिंग एंड फिनिशि एक अवार उनिट फ्रम देपार्टमेंट विट फिर्टन अक्यमूलेटिट गॉस्त तिल अप तो फस्त जून दो अवार उनिफ एट्स तूहंडर्ड पार्शली पुलिटिद यूनिट वर कंपलिटिद अव 90% विद रिस्पेक्ट तो दाटरेक्ट मेटेरियल और 75% हमारे पास मॉडुलिंग डेपार्टमेंन्ट रहें हमारे पास माडल बैपात्मेंट वह तो मिटलिंग यॡुंक तो मिटलिंग चुछा उनिफ चुन के अंदर एक पार यॵ्झ आया है और उसमें 20 जोएं व पारशली नृट्टी तो पार्शली इंद और मत्या नाइं तो फिक पर दिश्क प्रकष अब दी रोरी हैं उस्क तड़ीं फिरी इन ने किसा लोसार किसे ऐगार जेका सब्लिद्फ का również सब्सक्राइब ढई आतर देढ्ट किस अगारे किसे में on the करें इंडर जो है उसके उपर काउस्ट इंकर हुई है वह अमरे पाफ पाँच वार और तीन वार है और जो मशिनिंग डिपाटमेंट के अंदर काउस्ट इंकर वह वो साथ वार्च शत्ति फिसार और वाइस हवार है इसके स्लूशन की तरफ चलते हैं जी इसके स्लूशन में देखें सबसे पहले जो है मैंने कल्कुलेट किया है इक्वेलेंट यूनिट पर्डिफ यूनिट अंडर फाइफो में अब यहां पर देखें टोटल नंबर ऑफ यूनिट पर्डिफ टूरिंग दा पिरियेड वह हमने क्या है जी सबसे पहले हमने ओपनिंग परकें प्रॉसिस लिया इसमें देखें जो हमारे पाव यूनिट कंप्लीट है 75 प्रफेंट जो है वो हमारा लेबर का कंप्लीट है और एक्षट परसेंट हमने क्या करना है विद धी हल्प अफ दिफ गिवन डेटा इस डेटा की मदद पर हमने यह बताना है कि हमने कितने यूनिट कंप्लीट कि अब आके देखें ओपनिंग यूनिट नाइन अंडर्ड कैसे निकाला है जी एक फार मुल्टिप्लाइब बाइब नवे डिवाइड़ बाइड़ तो मरपस नौफ यूनिट बन जाएंगे इस इतरह एक फार मुल्टिप्लाइब बाइफ पिजहतर और टिवाइड़ बाइड बाइड तो वह मरपस आफॉपचास यूनिट बन जाएंगे और इस इतरह एक फार मुल्टिप्लाइड बाइड तो यह मतपक 600 यूनिट बन जाएंगे तो यह हमने जो है परफिंटेज को यूनिट के अंदर तब्दील कर लिया आगे जो है यूनिट आल्रेडी कंप्लेटिट वह हमने देखें के उसमें 200 यू आगे टोटल अगर हम यूनिट निकालते हैं तो 900 प्लस 200 1100 बन गया 750 डिवाइड प्लस 200 950 यूनिट बन गया और 600 और प्लस जो है वह 200 यूनिट तो यह हमरे पास टोटल जो है वह 800 यूनिट बन गए तो यह हमारी फर्स्ट रिक्वार्मेंट इसके साथ कंप्लीट हो जात अब अब हमा चाते हैं अपनी रिकॉर्मेंट नंबर 2 के अपर वह है पर यूनिट कॉफ यूनिट यूनिट कॉफ्ट यूविंग फाइफम मैफ़द के हमने जितने यूनिट कंप्लीट किया है जो हम पिछले इन्डर के अंधर की है उनकी पर यूनिट कॉफ कितनी हों कि अब देखें, पर यूनित कॉस्ट अनुंट फाइफो मेथट है, टोटल कॉस्ट हमने फिछ पहली लिया, मैटेरियल का साथ हज़वार है, उसके लेबर का 36 पिछटी पिछवार है, और फोच का 20 पिछवार है, आगे हमने टोटल यूनित ली है, से कि टोटल कोस डिवाइड़ तोटल यूनट तो आठ हष़आ वार्च्पीम ग्यारास हो तो वह हमारे पास 5585 यूनट कॉस्ट आ गई इसी तरह हमारे पास टोटल यूनट कॉस्ट करते हैं और तो वो उमारे पास 119 सिशरिया 93 जे यह कैसे आ गई चववनी शर्या 54 जमा 70 शिर्या 89 जमा 27 शिर्या 5 जुटो तो यह हमारे पास 119 शिर्या 93 जो है वो उमारे पास per unit cost आ गई यह हमारा था second step को लोने per unit cost calculate किया अब है हमारा third step in which we have to calculate the cost in cut ओपिंग यह हम कैसे कैलकुलेट करते हैं जी इसमें तोटल कॉस्ट आगी सबसे पहले कॉस्ट अल्रेटी इंकर्ड वह मर पाफ देखें 16,000 है और अगे उपनिंग यूनिट से आगे इसमें मेटीरियल का लेबर का और एफो एच का अगे मेटीरियल के 900 यूनिट हैं मारे पाफ पहले और लेबर के 750 हैं और एफो एच के 600 हैं यह हमने फर्स्ट के अंदर वो किये भी हैं ठीक है जी अब आगे हम क्या करेंगे जी पर यूनिट कॉस्ट पर यूनिट कॉस्ट हमने सेकेंड स्टेप के इंदर निकाली है वह हमर पर 54 शरीय जवण अब टोटल कॉस्ट हम इनकी कैसे निकालेंगे तो 900 शरीय जवण तो यह हमारे पास 49006 आ गया इसके बास 750 शरीय जवण तो यह हमारे पास 4818 आ गया और इसी तरह हमारे पास और फोच का 600 शरब 25 शरीय पजाब तो यह मारे पास 16500 आ गया अब हमने क्या किया कि कॉस्ट यूनिट पुट इन्ट वर्किन प्राफिफ डिूरिंग डप पिरियट यह हमने कैसे कैलकुलेट किया देखें मारे पास्ली पॉस्ट अलग अलग अग अमने यह ले लिया उसके 23986 बन जाता है और अगर हम इन सब का टोटल करते हैं कि मतलब यह अल्रेडी इंकट वाली कॉस्ट 16000 और यह जो हमने कैलकुलेट किया है यह और प्लस यह जो 200 यूनिट कंप्लेट है इसकी कॉस्ट तो हमारे पास एक लागते तीज बाद 990 जो है वो हमारे पास टोटल कॉ काफ आजाती है फार दी ओपनिंग वरकिंट अफिफ द्यूरिंग d maunth of जून तो यह हमारा थर्ड स्टक हो गया इसके बाद जो है हमारा अगला लास्ट फूर्थ वाला प्रेप है वो क्या है जी कॉस्ट यूनिट पुटिंट वरकिंट यूरिंग दी मांत अफ जून अ हमक्त आप और फोटा आप्ट और मांध उस जुन वह हमारे शाथ हजआ रहाएं रहा हुआ और और फाट हाती हई जुन हो अम हटी पर जमांट हवार टोटल एठाइच फ़वार और फाटी फिवार युमारे प्ची सुब्द पर नीए तेज और ये फी फिवार और फेट फे के लिए अंदर हमारी जो कॉस्ट आई है वो एक लाग चॉंती सिवार आई है तो यह दोनों आल्मोस्ट सेम है मतलब इसमें दफ का फरक है टेन का ना और यह बिल्कुल माइनर से डिफरेंट है अगर हमारी टोटल जो वरक इन प्रॉसेस से लेके और जो हम मतलब डिपार्ट अगर यह दोनों स्ट्व का मिकलब कॉस्ट अगर हम स्टप बाई स्टेप आए वह वाली कॉस्ट यह हम कठी इकठी breathaker एक एकठी थो मन्त और जून की कॉस्ट कैल्कुलेट करते हैं अगर यह दोनों कॉस्ट हमारी बराबर आती है तो इसका मिकलब यह हमने सारीれないजुु ब और मॉफिन भाई की वेबसाइट वी यूटिपल एफ डाट कॉम देखते रहिए और मॉफिन भाई को दुआ में याद रखिए थेंक यू बरी मस् दोफ्तों अला आपिव